स्वागत है आपका वेदमी के विट्व चैनल पर जैसा कि हम पहले आप से रिवील कर चुके हैं कि हमारा सप्राइज किया था तो सप्राइज था एक स्कॉलर्शिप टेस्ट जो वेदमी करने वाला है और जहां पर एंकर्स को जो CSR का बैज चला रहे हैं उसमें हाई पर्सेंट आएगा और कितना पर्सेंट आफ मिलेगा तो फॉर ऐसा समरी जो पहले वीडियो में बात कर चुके हैं उसको मैं फिर सिक बाइब बता रहा हूं कि लाइक की जो आपका टेस्ट होगा टेस्ट थाड़ अफ मार्श को 3 पीम पे होगा वेदमी के वेब साइट पे और एप पे भी अब चलते हैं पर्सेंट आफ के बारे में तो जो जिसमें इस स्कॉलर्शिप टेस्ट में जिसकी रैंक वन आएगी उसको मिलेगा 75 पर्सेंट आफ अब इससे एक बात मैं पहले क्लियर करते हूं कि अगर आप पहले पर्स ले चुके हैं तो उन सुडेंस को को फुपर्सेंट कर दिया जाएगा लेका लेकिन अगर इफर एक्ज सब्सक्स पने कोर्स खहीदा होगा और आपकी रैंक वन आती है तो इसमेंड कर्के को 55 पर्सेंट कर दिया जाएगा तो यह बात का ध्यान रखिए गा कि अगर आपने 24 परसेंट पर पर सेंट घृता हो वाले को मिलेगा 45% और लास्ट रैंक 11-50 वाले रोह को मिलेगा 30% और रैंक 1 वाले को मिलेगा 75% और रैंक 2-5 वाले को मिलेगा 60% और रैंक 6-10 वाले को मिलेगा 45% और नेक्स्ट रैंक 11-50 वाले को मिलेगा 30% और यह परसेंट और जो आपने डिसकाउंट ले लिया है उससे मा कर चुके हैं तो इस वीडियो मोटीव आप से कैसे टाइमिंग क्या टाइमिंग होगी क्या पेपर पैटर्न होगा क्या सलेबस होगा सबसे पहले टाइमिंग की बड़े तो आपको जो टेस्ट होगा 3rd of March को होगा कब 3 to 6 p.m. ठीक है 3rd of March को 3 p.m. पर टेस्क लाइब हो जाएगा आप उसको 6 p.m. तक आपको अटेम्ट करना है नेक्स्ट बात कर लेते हैं पेपर पैटर्न की तो टोटल सिक्स सॉरी त्री सेक्शन होगा जैसे सेक्शन में होता है और हर negative marks पे मिलेगा minus 0.5 आपके कट हो जाएंगे next होगा section B इसमें होगा total 35 questions और हर question पे आपको मिलेगा plus 2 marks और negative होगा .5 next section C इसमें होगा total 25 questions हर question पे आपको उडेगा plus 4 और negative mark की माइनस वन अगर आपने question गलत किया है तो तीन सेक्षिंस होंगे section 1 section section b section c section a जो आपको missly aptitude part होता है उसमें आपको 15 questions मिलेंगे और उसमें सारे question compulsory होंगे कोई optional नहीं होगा so section a में आपको 15 questions करने पढ़ेंगे इसमें आपको plus 2 marks मिलेगा minus 0.5 आपके निगेटिव होगा, next section B, इसमें total 35 questions होंगे, plus 2 marks होगा, 0.5 आपके data हो जाएगा, next होगा section C, इसमें आपके 25 questions होंगे, और हर question पर आपको मिलेगा plus 4 और negative minus 1, next part कलते हैं slavers, जो slavers आपके CSRS पर CSRS पर पाटन ही आपके slavers रहेगा, तो एब फिर बता हूँ, date and timing, 3rd March को 3 से 6 प्यम पर ये test होगा, paper pattern आपके section A, में 15 questions, plus 2, minus 0.5, then section B, आपके 35 questions, plus 2 and 0.5, section C, आपके plus 4 and minus 1, और slavers आपके CSR patterns के साब से रहेगा, परसेंट आफ जो आपको next slide में बता ही दिया गया है, कि rank 1, 75, 2 to 5, 60%, 6 to 10, 45%, 11 to 50, 30%, अब चलिए बात करते हैं कैसे आपको इसको enroll करना है, तो enroll करने के आप and website दोनों के थो enroll कर सकते हैं, कैसे enroll करना है, So, मैं बताता हूँ कैसे आपको enroll करना है, तो enroll करने के आप with me के website पर चले जाएगा, या फिर app पर चले जाएगा, एप में same login करके CSR वाले section के free course section में जाके मिल जाएगा, आपको ये course, आप पर log in करिएगा, CSR वाले section में जाएगा, वहां से उपर आपको जहाँ page course दिखता करके, वहां आपको course में जाएगा, इस test का पहली कोई भी charges नहीं है, free of cost तेस्ट, तो इसके बाद आप देसे website में मैंने login कर लिया, website पर login कर ली जाएगा, देन नीचे जाएगा, आपको scholarship test दिख रहा होगा, यहां पर review details पर करिएगा, और यहां से add to library कर ली जाएगा, यह course आपके library में free of cost add हो जाएगा, उसके बाद यहां पर scholarship test करने section में चले जाएगा, तो देख सकते हैं कि यहां पर test जो है आपका hard of 3 p.m को start हो जाएगा, तो आपको clear होगा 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 कि website आपके तुरू कैसे enroll करना है, simple है, कोई charges नहीं, डाट की sports का अपने add library मैट कर दी जा किया जाएगा, 3rd of March 9 p.m को कब, 3rd of March 9 p.m को declare किया जाएगा, और इससे test related कोई भी doubt है, तो आप comment section में बताएगा, मुसको clear कर देंगे, so सारी details आपको मिल गई है, आपको सारी details clear होगे होगी, तब भी कोई doubt रहेगा, तो आप comment section में जरू बताएगा, मुसके clear कर देंगे, thank you and bye-bye.